नमस्कार दोस्तों, तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। आज का टॉपिक है alopecia. मैं खुद alopecia की पेशेंट हूँ और इस वीडियो में मैं मेरी alopecia की पूरी जर्नी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मुझे alopecia कैसे हुआ, मैंने कैसे हील किया और मैं alopecia से कैसे अभी मुक्त हूँ। तो चलो हम हमारे टॉपिक को शुरुआत करते हैं। मुझे alopecia छः साल पहले हुआ। एक दिन सुबह मैं उठकर मिरर में अपने बाल कंघी कर रही थी, तब अचानक से मेरे सिर में मुझे कुछ पैच नज़र आए। एक पैच नहीं था, यहाँ पे सामने वाले एरिया में एक पैच था, पीछे वाले एरिया में बहुत बड़ा पैच था और बाकी के पैच बीच बीच में थे। मुझे समझ नहीं आया था क्योंकि मैंने alopecia के बारे में कभी सुना नहीं था, पढ़ा नहीं था और ना ही देखा था। मैं डर गई कि ये क्या हुआ, ना ही मेरे पेरेंट्स को ये सब चीज़ें पते पता थी। ये क्या है, ये ऐसे पैच में बाल क्यों चले गए हैं, ये फिर आएंगे या नहीं, इस पर क्या ट्रीटमेंट होगी या किस किस तरह से ये चले गए हैं। मैं हमेशा की तरह जैसे सब लोग करते हैं, मैंने वैसे ही गूगल पे सर्च करना स्टार्ट किया तो मेरे सामने alopecia आया और मेरे पेरेंट्स इतने शौक में थे कि वो ये डिसीज़ मानने को तैयार नहीं थे कि मुझे ये alopecia हुआ है, क्योंकि alopecia में ऐसे लिख कर आया था गूगल में कि जिस भी व्यक्ति को alopecia होता है <clears throat> उसके बाल पूरे जाते हैं, पूरा गंजापन आता है, एक भी बाल उसका आता नहीं है वापस, धीरे धीरे सब बाल चले जाते हैं, ऐसा लिखा हुआ था। मेरे पेरेंट्स शौक में थे, मैं भी बहुत शौक में थी क्योंकि मैं मेरे बालों को मैं मेरे बालों से बहुत प्यार करती हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे मेरे बालों से प्यार है। मुझे काटने में भी बाल डर लगता है और इस सिचुएशन में मुझे पैचेस आए थे। मैंने alopecia देखा, पढ़ा, उसका रेमेडी ढूंढा। वो था कि हमारा जो घर में ओनियन रहता है, ओनियन का जूस निकालकर उस पैच पे लगाना। मैंने स्टार्ट किया। फिर दूसरे दिन हम लोग डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर ने डॉक्टर ने भी बताया नहीं कि ये alopecia है। उन्होंने कुछ अलग ट्रीटमेंट स्टार्ट की, पर वो alopecia था। दूसरे टर्म में हम जब फिफ्टीन डेज़ बाद डॉक्टर के पास गए, फिर भी फिफ्टीन डेज़ के बाद मुझे कोई बाल नहीं आए थे उस एरिया में। जो भी पैच मुझे थे सिर में, वहाँ पे एक भी बाल नहीं था। तो डॉक्टर ने दूसरे डॉक्टर के पास भेजा जो स्पेशलाइज थी, स्किन स्पेशलाइज थी।
उसने देखा और उसने कहा कि ये alopecia है, ज़्यादा डिप्रेशन, ज़्यादा स्ट्रेस होने के कारण उस स्किन के नीचे से नीचे वाले जो सेल्स रहते हैं वो डेड हो गए हैं, उसके कारण वो पैच आ गया है, उधर बाल गिर गए। और जो भी बाल आएंगे वो शुरुआत में वाइट आएंगे, वाइट कलर के बाल होंगे और एक दो मंथ के बाद थोड़े थोड़े वाइट बाल मेरे सिर में थे। तो उसने कहा फिर भी बाल नहीं आएंगे तो हमें सिर में स्टेरॉयड लेना पड़ेगा। और मुझे कम से कम एक महीना दो महीना मेरे किसी भी पैच पे बाल नहीं थे और hairfall एक्सट्रीम था, एक्सट्रीम लेवल का hairfall हो रहा था। उन उसने मुझे कुछ मेडिसिन्स, कुछ स्काल्प में लगाने वाले सीरम जो मिंटोडेक्स करके, मुझे वो नाम ठीक से याद नहीं, पर ऐसा कुछ मेडिसिन रहता है मिंटोडेक्स नाम का, वो उसने मुझे दिया। वो मैं लगातार लगाने लगी, पर hairfall हो रहा था, पैच पे कोई बाल नहीं आ रहे थे। और दो महीने बाद जब मुझे बाल आए उसी पैच पे, इधर सामने वाले एरिया में और पीछे वाले एरिया में, वो टोटल ब्लैक थे। अभी क्या, इतने बड़े पैच में इतने ज़्यादा वाइट बाल थे, सामने वाले पैच में भी बहुत सारे ज़्यादा वाइट बाल थे। पर जैसे कैसे वो बाल आ गए, वो बड़े हो गए। मैंने मेडिसिन स्टार्ट किया, पर खुद होम रेमेडी कुछ फॉलो नहीं किया क्योंकि मुझे भरोसा था मेडिसिन पर कि मेडिसिन ही मुझे हील करेगी, इसलिए मैंने घर पे कुछ होम रेमेडी नहीं किया। मेरे डॉक्टर ने बस एक ही कहा कि तुम आ, मिल्क ज़्यादा पियो। पर मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया, बालों के लिए कैरेट जूस बहुत अच्छा होता है, तो मैंने मेरे डाइट में कैरेट जूस डेली का ऐड किया। सॉरी, डेली का कैरेट जूस ऐड करने से मेरे थोड़े बाल गिरना कम हुए, पर पैच हुए, पर पैच का आ, हो जाना कम नहीं हुआ था, फिर से पैच था और वहाँ पे बाल नहीं थे। तो अभी हीलिंग नहीं हो रहा है, इसलिए मुझे डॉक्टर ने मेरे सिर में स्टेरॉयड के इंजेक्शन्स लगाए। वो बहुत पेनफुल था, बहुत वो सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी मेरे लिए। पर मैंने रिसर्च करना स्टार्ट किया कि ये क्या है, ये और ये केमिकल के मेडिसिन्स लगाने से मेरे बाल और भी ज़्यादा गिरेंगे, इसलिए मैंने खुद रिसर्च स्टार्ट किया। तो उसके सामने यह है कि मुझे कैरेट जूस स्टार्ट करना है, तो मैंने कैरेट जूस डेली का स्टार्ट किया। फिर फिर कुछ साल तक मुझे कुछ alopecia वगैरह नहीं था। मैंने केमिकल के शैम्पूज़ यूज़ करना बंद किए, मैं जो कि उसमें केमिकल नहीं है, वैसे शिकाकाई के पाउडर हो, वैसे मैं स्टार्ट किया। घर में मैं ऑयलिंग करती थी हेयर में। और प्रेगनेंसी के बाद मुझे फिर से एक पैच आ गया, hairfall ज़्यादा होने लगा, उसके कारण मुझे मेरे सिर में और एक पैच आ गया। यहाँ यहाँ पे एक पैच था। अभी मेरा बच्चा चार साल का है तो वो बाल भी बहुत बड़े हो गए। जो वाइट बाल थे, हाँ, जो वाइट बाल आए थे इधर, और जो कि पैच पहले वाले पैच में जो वाइट बाल थे वो ऑटोमेटिकली ब्लैक हो गए। अभी आप देख सकते हैं मेरे सिर में एक भी वाइट बाल नहीं है, वो ऑटोमेटिकली वाइट हो गए, ब्लैक हो गए बाल, पता नहीं कैसे। पर मैंने हीलिंग स्टार्ट किया, मैंने स्ट्रेस लेना कम किया, मैं ज़्यादा सोचना बंद किया। और प्रेगनेंसी के बाद जो मुझे पैच आया था उसके लिए मैं किसी डॉक्टर के पास विज़िट नहीं किया। मैंने खुद से ठान ली कि ये पैच मैं खुद ब खुद हील करूँगी, किसी भी मेडिसिन और किसी भी केमिकल लगा लगाऊंगी नहीं। मैं खुद होम रेमेडी ट्राई करूँगी और खुद खुद का हीलिंग करूँगी विदाउट स्ट्रेस लिए। तो मैंने मेरा खुद का ऑयल बनाया और बीच में वीक में एक बार मैं पूरे इंग्रेडिएंट जैसे कि मेथी रहती है, ओनियन रहता है, आंवला रहता है, सब मिक्सर में कूट कर उसका पेस्ट मेरे बालों में वीक में एक बार लगा लगाने लगी। उससे क्या हुआ, मेरे पैच में जो बाल है वो जल्दी आने लगे और वाइट नहीं आए, ब्लैक आए और बहुत लंबे भी हो गए। देखिए आज मेरे बाल इतने लंबे हैं, आप कह नहीं सकते, आपको झूठ लगेगा कि मुझे alopecia हुआ था, पर सच में मैं इस दौर दौ, इस दौर से गुजरी हूँ। alopecia क्या होता है, कैसे बाल जाते हैं, वो मैं इस दौर से मैं गुजरी हूँ। मुझे अभी भी एक वन मंथ पहले मुझे यहाँ पे पैच था, आप देख सकते हैं। अभी ये छोटे छोटे बाल आ गए उधर, पर यहाँ पे भी अभी पैच गिर रहा था, पर मैंने खुद का ही Hair oil लगा के ये मैंने हीलिंग किया। तो ये Hair oil मैं कम से कम छः महीने से यूज़ किया। उसके बाद मेरे हस्बैंड के भी थोड़े से बाल गिर रहे थे, hairfall हो रहा था, तो मैंने उनको कहा चलो आप भी मेरा Hair oil ट्राई करके देखिए, इससे आपको फ़र्क आता है या नहीं। तो उन्होंने भी ट्राई किया तो उनके फिफ्टीन डेज़ में hairfall कम हुआ। तो मैंने सोचा कि मैं मेरा और मेरे फैमिली का जैसे बालों का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो रहा है, वैसे ही मैं सबका प्रॉब्लम सॉल्व करूँगी, इसलिए मैंने ये Hair oil खुद घर पे बनाया है। अब देख सकते हैं ये पूरा नेचुरल है, इसमें बिल्कुल भी एक भी केमिकल मैंने डाला नहीं है। जो भी मेरे गार्डन में, जो भी आसपास के एरिया में जो भी इंग्रेडिएंट है वो नेचुरली मैंने इसमें डाले हैं।
ये आपको एक साल इस ऑयल को आपको कुछ नहीं होगा, आप एक साल इसको यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका dandruff, hairfall, आपके बाल ड्राई रहते हैं तो ये भी प्रॉब्लम इस ऑयल से आपका सॉर्ट आउट होगा। आप इसे ऑर्डर करने के लिए मेरे इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं, या फिर इधर भी आप यूट्यूब पे भी आप मुझे कमेंट करके मैसेज कर सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी कि आपका hair का जो भी प्रॉब्लम है मेरे ऑयल से सॉर्ट आउट होगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। तो ये हंड्रेड एम एल की बॉटल है, आपको चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और मैंने खुद मेरे फैमिली को और मैंने हम लोगों ने खुद यूज़ करने के बाद मैंने ये ऑयल बना के सेलिंग का सोचा है। मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए।